तो nifty as you can see कि क्लियर एक बाउंस आया यहाँ पर। ओके, सो यहाँ पर daily ATR plus weekly support. तो कल आफ्टर market analysis वीडियो में यही बताया गया था, अगर if market opens gap down ideally immediately आपको सेल नहीं करना, ये सेलिंग प्रेशर आया थोड़ा, लेकिन इसके बाद यहाँ पर reversal from two important levels was over here, correct. अब nifty का तो ठीक है, will nifty what we can do is, अगर किसी को nifty बाय करना है तो कैसे करना है, तो पहली बात तो एक चीज हमें समझनी होगी, बाय करने के लिए इमीडिएटली अगर कोई भी हमें ब्रेकआउट लेवल चाहिए तो ये एक गैप जोन है, राइट। गैप जोन है मतलब this zone will act start to act as a resistance. तो यहाँ पर जब nifty जा रहा है, अब इतने 19250 से लेकर रफली 350 तक आया, 100 पॉइंट्स आया, यहाँ पर वेट करना चाहिए, होल्ड करेगा। होल्ड करने के बाद रफली एक, अभी तो पौने बारह हो गए, तो रफली एक डेढ़ बजे के आसपास आप यहाँ पर एक ट्रेड के लिए प्लान कीजिए। तो यहाँ पर अगर ये कंसोलिडेशन होता है, कंसोलिडेशन होने के बाद फिर ब्रेकआउट देता है तो एक अच्छा खासा हमें अपसाइड में डब्ल्यू आर वाई सी या तो डी आर एम एस, ये दो इंपॉर्टेंट टारगेट्स मिल सकते हैं। नहीं ये होता तो फिर एक चीज याद रखिए, नहीं है हमें सेल के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर अगर कोई भी एक पैटर्न बना देता है, डबल टॉप बना देता है, फेक ब्रेकआउट, फिर नीचे वापस से इस आज के हाई के अंदर आके या सस्टेन करना स्टार्ट करता है, फॉल भी उतना ही एग्रेसिव होगा। एक चीज याद रखिए, मार्केट नेगेटिव ओपन हुआ इसका मतलब सेंटीमेंट उसमें बेरिश है। तो अगर यहाँ ब्रेकआउट अनसक्सेसफुल रहता है और यहाँ एक फेक ब्रेकआउट देता है और फिर नीचे आके सस्टेन होता है, फिर आप ये एक सेल ट्रेड भी ले सकते हो। banknifty देखते हैं, banknifty क्या कर रहा है। तो banknifty में एक क्लियर स्ट्रॉन्ग रिवर्सल था। रिवर्सल क्यों था ये भी देखिए, मैक्स पुट ओआई का लेवल भी था, ग्रीन बॉक्स भी था, ग्रीन डॉट्स भी आए, मल्टीपल लेवल्स थे। जैसे ही यहाँ से निकला है वो एक रॉकेट जैसा 300 पॉइंट्स अपसाइड एक मोमेंटम दे चुका है। सो अब इमीडिएटली जाके बाय करना है क्या, तो नहीं, वेट करना है क्योंकि ऑलरेडी 300 पॉइंट्स की रैली हो चुकी है। अब plus this is a gap zone, तो यहाँ पर हम एक बॉक्स ड्रॉ कर लेते हैं, ये देखिए। So this level will start to act as a resistance. तो लेकिन और एक चीज याद रखिए, रेंज एक्सपेंशन हुआ है, सुबह सेलर्स को भी प्रॉफिट हो चुका है और अब बायर्स को भी प्रॉफिट हो चुका है। तो ऐसे वक्त में हमें क्या करना है, वेट करना है इस जोन के आसपास, क्योंकि आज का day high, today's day high will start to act as a resistance and today's day low will start to act as a support. So यहाँ पर आपको वेट करना होगा, हॉल्ट करना होगा, यहाँ मार्केट को हॉल्ट करेगा, हॉल्ट करने के बाद फिर अगर निकलता है यहाँ से फिर एक अपसाइड मोमेंटम दिखेगा, लेकिन अपसाइड मोमेंटम बड़ा नहीं दिख रहा है। 44,500 पे यहाँ पर मैक्स कॉल ओआई का लेवल भी है। और यहाँ पर एक आपको चीज याद भी रखनी होगी, 4500 पे अब सारे कॉल राइटर्स आ गए होंगे एग्रेसिवली सेल करने के लिए। सो यहाँ से टारगेट जो होगा आपका मैक्सिमम 150 टू 170 पॉइंट्स का होगा, उससे बड़ा टारगेट मत एक्सपेक्ट कीजिए। एक बार कंपोनेंट्स देख लेते हैं, कंपोनेंट्स क्या बता रहे हैं। तो H D F C bank ये स्ट्रॉन्ग शार्प रिवर्सल आया, H D F C bank यहाँ आके रुकता है 1570, और यहाँ फिर सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट टारगेट हमारे पास 1575, 1580 का हो सकता है। और इसके बाद ये देख लेते हैं आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक एक स्ट्रॉन्ग शार्प रिवर्सल दे चुका है ऑलरेडी। तो यहाँ पर अब हमें क्या करना है, देखिए ये resistance जोन में एक चीज याद रखिए, गड़बड़ क्या होती है, बड़ी कैंडल्स देखने के बाद लोग इमीडिएटली एंटर करने की कोशिश करते हैं। ये एक स्ट्रॉन्ग resistance जोन है आईसीआईसीआई बैंक के लिए, क्योंकि कल इधर से ही बाउंस किया था, फिर इधर बाउंस करके इसके पास ही लगभग क्लोजिंग दी है। <clears throat> तो यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक को आप होल्ड करना होगा। एक चीज याद रखिए, बड़ी रैली आने के बाद घुसने की कोशिश मत कीजिए। Don't try, try to take rush full trades. Rush full trades अगर आप लोगे फंसोगे इमीडिएटली। आज फ्राइडे है, option decay will be at option decay हो जाएगा अगर मार्केट आपके फेवर में नहीं भी गया, एक दो घंटा साइडवेज भी चला गया। तो यहाँ पर वेट करना होगा, या तो ये कंसल्टेशन, सिर्फ तीन ही कंपोनेंट्स आपको देखने हैं। तीन कंपोनेंट्स देखिए कि ICICI bank, HDFC bank, SBI, ये तीनों क्या कर रहे हैं। अगर ये तीन एक ही चीज कर रहे हैं तो definitely banknifty has to move into that direction itself. So ideally let it, let it make a fake breakout here, या तो फेक ब्रेकआउट नहीं कर रहा है ठीक है, इट स्टार्ट्स टू कंसोलिडेशन, वो भी अच्छी बात है, क्योंकि ये अगर अपसाइड मूव देगा तो banknifty को अपसाइड मोमेंटम मिलेगा। सेम देखते हैं एक्सिस बैंक क्या कर रहा है। एक्सिस बैंक में भी शार्प ये आई है, लेकिन प्रीवियस यहाँ पर अगर आप देख सकते हो resistance पे आ चुका है, तो ये resistance पे आया है, इतने स्ट्रॉन्ग कैंडल। अब ये बुलिश कैंडल देखने में तो होता क्या है प्रॉब्लम कि लोग बुलिश कैंडल्स ग्रीन कलर को अट्रैक्ट हो जाते हैं कि हाँ बाइंग आई है, बाइंग है, और इससे होता क्या है वो लोग इजीली रिटेलर्स को ट्रैप कर देते हैं। यहाँ पर डबल टॉप वगैरह पैटर्न बन जाता है और फिर नीचे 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 स्लोली स्लोली आना स्टार्ट हो जाता है। सो ये लेवल जो है ये आपको अभी मार्क करने हैं आपके TradeClue के चार्ट पे। एक बार आपको देखना है, आई से एस बी आई देखिए अभी तक डेज हाई नहीं है, तो इसमें फर्क क्या है, H D F C bank अभी तक डेज हाई नहीं आया है, आईसीआईसीआई ने डेज हाई तोड़ दिया है, एक्सिस भी डेज हाई पे resistance ले रहा है, एसबीआई भी देखोगे तो आप ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट रिकवर हुआ है। सो इसका मतलब यहाँ पर अभी भी ये श्योरिटी नहीं है हमारे पास कि यहाँ से अपसाइड निकलेगा banknifty या डाउनसाइड। देखिए ऐसे कैंडल्स बना देता है ना और आप ऑप्शन ले लेते हो और ये इमीडिएट रेड में क्लोज हो गई, फटाक से नीचे आ जाएगा। तो ये चीज आपको याद रखनी है। तो इसके लिए एसबीआई अभी भी डेज हाई के पास गया नहीं है, इसको डेज हाई के पास जाने, जाने के लिए यहाँ से 571 और एक percent it has to travel to go to days high. Same way HDFC bank it has to travel रफली, यहाँ पर अगर आप देख सकते हो fifteen sixty seventy seventy five रफली या टेन टू ट्वेल्व पॉइंट्स इसको यहाँ पर ट्रेवल करना है। तो ये दो से तीन बैंक्स अभी भी resistance ले रही है। कोटक बैंक देखते हैं, कोटक बैंक ने डेज हाई निकाल दिया। तो clearly only two banks are bullish out of three. तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हो, Okay, so here if you can see, so out of all these top heavyweight banks, only who is supporting us? ICICI Bank is supporting us and Kotak Bank, because they have broke the days high. Days high निकाल दिए अपना आज का day high. Okay, so today's day high they have broke, but these three giants, तो ये three important है, HDFC, SBI और Axis. Axis ठीक है, it is not a big deal, but HDFC and SBI should move now. If they don't start moving, and plus remember this thing, this have Kotak Mahindra Bank is at DR. ICICI Bank, if you go and see, It is also at monthly support. So this monthly support, what it will do is basically, if it's just a second, monthly support means if price is coming from bottom, then this support will start to act as a resistance. So you need to understand. So whatever decision हमें जो लेना है, ये थोड़ा सा आज कंफ्यूजिंग होगा। क्यों कंफ्यूजिंग होगा? क्योंकि out of all the top heavyweights, HDFC Bank, the top performer, it is not ready to perform. इसने डेज हाई निकाला नहीं। हाँ, अगर ये if this would have taken the day's high, definitely we would have got a sharp rally on the upside till 44,500, 44,550. But यहाँ पर see, even banknifty is not able to take out the day's high, so this level is acting as a resistance to banknifty. तो यहाँ पर ही अब जो भी गेम होना है वो होना है between the buyers and sellers. If buyers overcome this level, buyers यहाँ पर एक्सेप्ट, एक्सेप्टेंस या मिल जाता है अगर प्राइस को, तो फिर buyers will able to take the price higher. लेकिन हायर भी कितना हायर, ओनली टिल वाईसी और वाईसी से ऊपर 44,600, 650 ये लेवल्स के आसपास ही। और अगर ये इसकी का उल्टा हो जाता है, उल्टा मतलब क्या है, यहाँ पर price starts, uh, to basically starts to consolidate and makes a fake breakout. Fake breakout होता क्या है? See a 5 minute candle, basically what it does, it goes above this level, above this high. आज के डे हाई के ऊपर ये 5 मिनट की कैंडल जाएगी इसके ऊपर और सस्टेन नहीं होगी, वो कैंडल आएगी, वो आपको दिखेगी बहुत अच्छी कैंडल है, और फिर उस कैंडल के बाद इमीडिएटली प्राइस नीचे गिरना स्टार्ट हो जाएगी और उस कैंडल का लो ब्रेक कर दिया, इमीडिएटली सेल करना है वहां पर। See as a day trader थोड़ा सा हमें डायनेमिक रहना पड़ता है। The reason is day trading, what we see as lucrative, it's not that lucrative. So थोड़ा सा we'll need to be little on our toes while day trading. थोड़ा सा एक्टिव रहना होगा। हाँ, only mark our zones and then see now let's assume in the morning had we taken a session, we would have watched for a reversal from here. Now here we are uh, trying to do analysis at roughly 12, uh, 12 p.m. So यहाँ पर what is the situation now? Now it has went back to the resistance. So it would be best कि यहाँ पर ये फेक ब्रेकआउट करे और फिर यहाँ आके सस्टेन करना सेल अपॉर्चुनिटी, क्योंकि see two things are there. एक तो क्या है, ऑलरेडी मार्केट कल एक डाउन ट्रेंड में था, करेक्ट है। Already market was in what, it was in a down trend. Down trend होने के बाद मार्केट ओपन का हुआ, इट ओपन गैप डाउन। अब गैप डाउन ओपन होने के बाद इमीडिएटली कोई सेल नहीं करेगा। वाई डज नॉट, क्यों नहीं सेल करेगा? क्योंकि सेलर्स को भी तो फेयर प्राइस चाहिए ना अगर सेल करना है तो, बराबर है कि नहीं? तो सेलर्स को जब फेयर प्राइस चाहिए सो दे विल ट्राई कि मार्केट को ऊपर खींच के लेके आए, फिर यहाँ पर कहीं एक, अ, अच्छा खासा एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलती है तो फिर यहाँ से एक सेल अपॉर्चुनिटी यहाँ बन सकती है। सेम वेज अगर हम देखें, अ, सारे हेवी वेट भी, बैंक, HDFC bank कल ही हमने जो डिस्कस किया था 1575 was a very important level on daily time frame as well. अगर यहाँ पर हम देखें 1575, करेक्ट, क्योंकि ये 2 से 4 कैंडल्स का लगभग almost the low was same, correct. अब इसके नीचे we have directly supported 1555 only, 1555 to 1550. So 1555 and 1550 now, and on top of that हो क्या रहा है कि यहाँ पर डेज हाई नहीं निकाला HDFC bank ने, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट. यहाँ अगर डेज हाई निकाल देता ना, यहाँ पर आके सस्टेन कर देता तो एक बहुत अच्छा खासा एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता था। या तो यहाँ सस्टेन कर ले नहीं करता सस्टेन, यहाँ पर आके डबल बॉटम बनाए, डबल बॉटम बनाने के बाद फिर अपसाइड में चला जाए। So either of this thing can be done. ICICI bank ठीक है, इट इज गुड कि उसने एक bullish candle, it has broke the days and it is sustaining there now, sustaining, and then if it breaks out it will take us to 975. Same Axis Bank, it is almost near the today's high, तो today's high के आसपास ही resistance ले रहा है। SBI, if you see, it is very weak. SBI it is not even able, same like HDFC, जैसे HDFC bank का स्थिति है वैसी इसकी भी स्थिति है। कोटक बैंक ने डेज हाई ब्रेक कर दिया। So two banks are on your side, three banks are against you, Axis Bank, SBI and now if this two bank start stumbling, तो अब एक चीज रिमेंबर वन थिंग, ICICI bank भी यहाँ से नीचे नहीं आता और यहाँ से नीचे गिरना स्टार्ट हो जाता है, और same with respect to Kotak, because HDFC, ICICI is also at important resistance, monthly support and YC. Monthly support means what? Now this support will start to act as a resistance. Same way Kotak Bank, if you see Kotak Bank, it is at, again at resistance, daily resistance, correct? Plus this was the previous support zone which is now acting as a resistance. So they start falling from here, and HDFC, IC, HDFC and SBI clearly are bearish only. No, अभी भी कोई bullish sentiment नहीं है, right? So they are just recovered almost only 50%. So then again Bank Nifty might start falling again. So now here you have to start focusing on what is happening in this zone with respect to the bank. If these two banks start tumbling down, HDFC and your SBI, uh, sorry, this, uh, ICICI and Kotak, and they will add more selling pressure to where, और यहाँ से फिर से हमारे पास डेज लो के टारगेट्स देखने हमें मिल सकते हैं। nifty इज क्लियर, nifty में भी ये resistance है 19350, और कल हम क्लियर थे कि 19300 के नीचे अगर सस्टेन होना स्टार्ट हो जाता है, अब हुआ तो नहीं है 19300 के नीचे, if you see only this one candle, two candle, रफली थ्री फोर कैंडल से गई थी और फिर से ये ऊपर है। लेकिन अगर यहाँ से फॉलो थ्रू नहीं मिलता हमें, अपसाइड नहीं मिलता, तो फिर एक शार्प सेल ऑफ होगा जो हमें फिर से लेके जाएगा 19200, 175 के लेवल्स के आसपास। तो be prepared for that. And today is Friday, Friday generally are like that only. हमें पहले सुबह लगता है कि कुछ नहीं होगा और शाम को हम जब देखते हैं बहुत ज्यादा मार्केट गिर जाते हैं, राइट। फ्राइडे जनरली ऐसे ही होते हैं, तो ये आपको देखना होगा, ये आपको समझना होगा, right. So anyone has any doubts? I hope analysis is very clear. कभी एक्शन लेनी है, एक तो ये हाई या सस्टेन होता है प्रॉपरली, इस कैंडल का लो नहीं ब्रेक होना चाहिए। यहाँ पर अगर बुलिश कैंडल आती है उस कैंडल का लो नहीं ब्रेक होना चाहिए और प्राइस यहाँ पर सस्टेन होनी चाहिए और फिर निकलना चाहिए यहाँ से, राइट। तब जाके हमको एक पता चले। Check the Reliance component to Reliance we can check, या रिलायंस भी देखते लेते हो, and then we can also check your ITC, Nifty का भी देख लेते हो, और उसके बाद हम फिर इन्फोसिस भी देख लेते हैं, राइट। सो मतलब दोनों के कंपोनेंट्स हम देख लेंगे, नो इश्यूज विद दैट।
So Reliance, let us see what is the analysis for Reliance. So Reliance is already weak. If you can see, Reliance is already weak. It tested out this, uh, previous day ka resistance and now it is trying to. So this is somewhere in between, or say frankly speaking, Reliance, it is a giant stock. It is a very heavyweight stock. उसको move करना मतलब it is like, uh, moving a giant elephant, right? So थोड़ा सा <clears throat> यहाँ पर तो कोई एक्शन नहीं है in Reliance, because what we'll need to do, either it goes to days high, या तो डेज हाई चला जाए या तो डेज लो आ जाए, डेज लो के पास फिर सस्टेन करे और फिर गिर जाए, तो additional fall can be there. Same way let's go and check ITC. ITC क्या कर रहा है? ITC is also weak. See, it is at the previous support, right? It is sustaining there, but there is no signs of recovery. So this is a strong zone. It comes here, starts sustaining here, goes sideways, then it breaks down. Then yes, additionally a fall can come. Infosys, let's check. Yeah, Infosys has also opened gap down, but it is trying to sustain in that zone. If this zone is taken down, अगर ये zone यहाँ पर नीचे आके फिर ये नीचे आके कंसोलिडेट करके नीचे निकलता है, so this can invite more selling. So this can be troublesome for Nifty basically, right? TCS is almost near days high, लेकिन ये resistance zone है इसके लिए, so यहाँ पर इसको sustain करने दीजिए. See, all these levels were acting as a support. Or can move on. We are not discussing about stocks now, na? यहाँ पर either we can wait for consolidation and then break out. Otherwise, clearly if it makes double top, don't even hesitate to sell. So remember that thing. As market is trying to, uh, go into this thing, what do you say, uh, range. So let's see what market is trying to do. So what is Bank Nifty now? Okay, so it's not, it's kind of making a bearish candle. So ये bearish candle है, remember this thing. ये bearish candle है. ये bearish candle क्यों है? अब see, I don't, we don't, we need not be going by the color. Color green होता है, yes definitely, but the implication of the candle is more important. Implication यानी क्या कि कैंडल ऊपर जाने की कोशिश जरूर की, फिर से कैंडल ने नीचे आके क्लोज दिए, तो इसका मतलब यहाँ पर सेलर्स है, राइट और नो? और यहाँ पर सेलर्स है क्यों? Because this is also the days high, two days high ना, so this is the two days high. So यहाँ पर let price sustain now, sustain करके फिर then go and check the component and punch a trade, you will get a very good 100 point trade, at least in option. People who are options traders, so you can get a very good trade. But consider HDFC Bank should clear all these levels, because these levels will now start to act as a resistance for HDFC Bank. Okay, ICICI Bank is good. It's good. A strong bullish candle has come, but a follow through should come. Follow through नहीं आएगा तब तक कुछ नहीं होने वाला. Axis Bank is trying to go up. SBI देख लेते हैं. SBI, yes, SBI is trying to cover, but it should, क्योंकि यहाँ पर डॉट्स आए, DS है, अब ये ऑलरेडी इतना बेरिश ओपन होने के बाद फिर ये पुल बैक आता है ना, तो sellers immediately come and attack it. So that is the big issue, right? So who was asking about stock? Apollo.
Okay, fine, I'll explain it. See, banknifty में first of all what was there? See, always you remember you try to mark the support and resistance also for the previous day. This was the previous support. Why was this a previous support? The reason was from here a strong rally has taken place. Correct or no? Strong rally ने लिया है ना place यहाँ पर 44,000 से straight away 45,000, 45,000 की एक रैली हुई, हजार पॉइंट की रैली हुई। तो ideally market when it comes back to this place, most of the times if you have strong levels along with this green box, इसके साथ अगर if you see there is a max put OI का level, max put OI level यानी क्या होता है, there are maximum put writers over there, correct और no? So maximum option sellers ने वहां पर put sell किए हैं। So that is why यहाँ से क्या होता है, यहाँ से एक बाउंस आएगा, बट इतना शार्प बाउंस आया क्यों? Because all of the component started to reverse from the downside. Here if you can see, this was, this had green dots, max put OI level. HDFC Bank, if you can see, so it was okay. HDFC Bank has reversed from, uh, daily ATR, so कोई important level है नहीं 1560 का. Next we can go and check Axis Bank. Axis Bank, if you can see, it has reversed from MR level, MR and DS. SBI देख लेते हैं, SBI has reversed from the previous support zone. It was a daily ATR over there. Kotak, we can see Kotak has actually reversed from daily support and DS and WR. So how should be our, यहाँ पर अगर ट्रेड लेना था तो कैसे लेना था, तो people who have went through the basic course they would be knowing. यहाँ पर देखिए क्या किया प्राइस ने, फर्स्ट टाइम आया, फिर डबल बॉटम बनाया और यहाँ पर हैमर कैंडल बन गई, और ये फेक ब्रेकआउट वाली हैमर कैंडल थी। Why fake breakout? Why confidently I am telling you, see if I rub this box, look over here carefully, this low was over here, but इस कैंडल ने लो उससे भी नीचे जाके बना दिया, right? So this candle made a low which is lower than this level. So that means that is a kind of stop loss hunting. Stop loss hunting means what? जिन जिन लोगों ने सोचा या support और फर्स्ट टाइम बाय किया, उनका जाके स्टॉप लॉस हंट किया and then price started sharping, then price started going up very very uh, sharply. So that is what stop loss hunting or fake breakout is. Now same what we want is it should make a stop loss hunt on upside. Now this was the high, correct? If it goes up, it makes a bearish candle, something like this, and then price starts sustaining lower. You can sell over here, keeping this as your stop loss. Simple. Again, your target will be for at WR or daily ATR, as simple as that. So it's good that it is in a range, trading range, क्योंकि option buyers definitely if price is sideways, they will never be allowed to take money from the table, from the market. Okay, so it is good that it is making a trading range. Now we need to just wait whether it is getting acceptance over here or no. How are we going to get it? Through our components, as simple as that, right? And with respect to Nifty also, Nifty also look above this only. आज के डे हाई के ऊपर ही ये बुलिश होने वाला है, जब तक बुलिश नहीं होगा, या तो आज के डे हाई के ऊपर बुलिश हो सकता है, correct, one scenario. Otherwise second scenario, it can come back to this level, come back to this level and you can test out this, इसके नीचे जा सकता है ये, फेक ब्रेकआउट देगा और फिर रिकवर करेगा, then it there is a high probability it can use. But अगर on top of that if price comes back here, it start sustaining here for 1 hour, 2 hour, minimum 1 hour, then you are sure to get a aggressive sell off at the end of the day. Remember this thing, 195% of the times this happens, correct? So let's wait and watch. Uh, if possible, we'll try to connect back again. Otherwise, we'll try to post, uh, after, uh, uh, a video on, uh, live index analysis by 1:30 or 2 or 2:30. Let's see if we get the opportunity. Fine. Yeah. So, okay. I hope everybody's, uh, query has been solved. Okay. So let's see what happens. Thanks a lot for joining. Thank you all.